Viewers, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे कि हम आफ्टर नंबर्स बच्चों को कैसे सिखाएं। देखिए, एक तो ये तरीका कि हम नंबर लाइन लिख दें और उसके अकॉर्डिंग बच्चों को सिखाएं कि टू के बाद क्या आता है थ्री, फोर के बाद क्या आता है फाइव, सिक्स के बाद क्या आता है सेवन। लेकिन आप ये देखें, इस तरीके से बच्चे को सिखाने में अगर आप ये हेल्प बॉक्स बच्चे को देंगे तो वो ये चाहेगा कि जितनी बार वो आफ्टर नंबर्स कर रहा है उसके सामने हेल्प बॉक्स अवेलेबल हो। तो इससे क्या होगा, वो इसके यूज टू हो जाएगा। जब आप स्टार्ट ही ऐसे करेंगे कि ऐसे आप सिखा रहे हैं तो वो इसी का आदी हो जाएगा और वो फिर खुद से करना नहीं चाहेगा। तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन ये है कि पहले आप जैसे कि वन टू टेन काउंटिंग है, आप उसको अच्छे से याद करा दीजिए। जब उसको ये वन टू टेन काउंटिंग याद हो जाए उसके बाद आप उसको लिखने के लिए दीजिए कि ये बताइए टू के बाद क्या आता है, तो वो खुद बताएगा कि आप वन से काउंटिंग पढ़िए, वन टू देन थ्री. एक बच्चे को इस चीज का ध्यान जरूर रखवाएं कि जब डैश आपका बाद में है तो इसका मतलब ये है आफ्टर नंबर्स, तो टू के बाद क्या आएगा वो लिखना है। ज्यादातर क्या होता है कि जो यह डिजिट लिखी हुई होती है बच्चे कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर बिफोर और आफ्टर का कॉन्सेप्ट स्कूल में सेम मतलब एक साथ चल रहा है तब बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो टू की टू के बाद थ्री की जगह वो वन बोलते हैं। तो आप बच्चे को बताएं जब बाद में है यहाँ पर डैश जब बाद में है तो आपको उसके बाद लिखना है कि टू के बाद क्या आएगा, थ्री आएगा, और टू के पहले क्या आता है, वन आता है। ये चीज आपको अभी नहीं सिखानी है। आप क्या सिखा रही हैं, आफ्टर नंबर्स। जब आप आफ्टर नंबर सिखाएंगी तो सिर्फ और सिर्फ ये वाला ही कॉन्सेप्ट आपको दिखाना है, आप ये वाला कॉन्सेप्ट बिल्कुल दूर रखिएगा। दूसरी बात ये, जब आफ्टर नंबर्स आप करा रही हैं तो कोशिश ये करें कि इस लाइन को आप बिल्कुल भूल जाएं, क्योंकि जब आप ही भूल जाएंगी तो आप बच्चे को भी नहीं देंगी करने के लिए। हेल्प बॉक्स बिल्कुल भी मत दें। हर बच्चा सेम नहीं होता है, हर बच्चा अलग होता है। कुछ बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं, कुछ एवरेज होते हैं और कुछ बहुत ज़्यादा स्लो लर्नर होते हैं। तो हर बच्चे का पढ़ने का तरीका भी अलग होता है। अब आप ये देखिए, मैंने अपने बच्चे को कभी भी ये हेल्पलाइन नहीं दी है। सिर्फ वजह यही है कि हमने जिस तरीके से पढ़ा, हमारी मम्मी ने जिस तरीके से हमें पढ़ाया, हम उसी तरीके से अपने बच्चों को लेकर चल रहे हैं। आज भी मेरी मम्मी मुझे हेल्प करती हैं, बताती हैं कि किस तरीके से आप अपने बच्चों को पढ़ाओ, तो मुझे वो हेल्प बहुत अच्छी लगती है क्योंकि वो बहुत ईजी वे होता है। जिस जिस तरीके से मम्मी बताती हैं वो बहुत ही ईजी वे होता है। तो उसी तरीके से मैं इस वीडियो में आपको बता रही हूँ कि पहले आप सिर्फ वन टू टेन का कॉन्सेप्ट लेके चलें, उसके बाद ट्वेंटी तक, थर्टी तक और फोर्टी तक लेकर आएं। जब तक आपका बच्चे का टेन तक का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो जाता तब तक आप ये आगे मत लेकर आइएगा। मेरी बच्ची जो सबसे ज़्यादा मिस्टेक कर रही थी, जैसे कि उसका भी मैथ्स का एग्जाम हुआ तो उसमें वो एक मिस्टेक बहुत कर रही थी, उसके आफ्टर और बिटवीन नंबर्स थे। तो आफ्टर नंबर्स में क्या कर रही थी, जैसे ट्वेंटी वन है तो वो क्या करती थी, इसको ना वन टू पढ़ती थी।
तो वन टू ट्वेल्व तो यहाँ पे वो क्या लिख रही थी? वन थ्री थर्टीन तो आप अपने बच्चे को पहले एक चीज़ क्लियर कराएँ कि ये जो डिजिट पहले लिखी हुई है, पहले उसको पढ़ना है, उसके बाद दूसरी डिजिट को पढ़ना है। पहले है टू वन तो क्या हो गया? ट्वेंटी वन देन यहाँ पे क्या आएगा? टू टू ट्वेंटी टू इस ये वाला कॉन्सेप्ट बच्चे का बहुत क्लियर करने की बहुत ज़रूरत है। ये सिर्फ़ मेरे बच्चे के साथ नहीं है, मैंने बहुत बच्चों को देखा है कि जो बाद वाले डिजिट है वो पहले पढ़ते हैं और पहले वाले डिजिट बाद में पढ़ते हैं। तो इस कॉन्सेप्ट को बच्चे के क्लियर कीजिए, तभी आपका बच्चा आगे बढ़ पाएगा। जब तक आपका बच्चा आगे नहीं, ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तो वो आगे नहीं बढ़ेगा। बस आपको ये बताना है कि जो डिजिट आपकी पहले लिखी हुई है उसी को पहले पढ़ते हैं, बाद में इसको पढ़ते हैं। छोटा है बच्चा, समझ जाएगा, प्यार से समझाइएगा, मारिएगा मत तो बहुत जल्दी समझेगा। उम्मीद है इन पॉइंट से आपको हेल्प मिलेगी, करके देखिएगा, बहुत मदद मिलेगी। और मुझे ज़रूर बताइएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.